ब्रेक के बाद स्वागत है आपका सीन्यूस भारत में उत्तरप्रदेश के महराज गंज से एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है यहाँ प्रुधान मंत्री आवास योजना की 11 लाभारती महलाओं ने पहली किस्त मिलने के बाद अपने खाते से पैसे निकाल लिये और अपने कथित प्रेमियों के साथ फरार हो गई मामले का खुलासा तब हुआ जब इन महलाओं के पती पुलिस के पास पहुँचे और दूसरी किष्ट पर रोक लगाने की मांगी महीं इस हैरान करने वाले मामले के उजागर होने के बाद प्रशाशन अब इस पूरे मामले की जांच में जुड़ गई है देखिए पोरी रिपॉर्ट पूरा मामला उत्तरप्रिदेश के महराजगन जिले के निचलॉल ब्लॉक का है इस ब्लॉक के तहट आने वाले नौ गाउं के 11 महलाएं पीम आवास यूजना की पहली किस्त लेने के बाद ही अपने पती को छोड़ कर प्रेमी संग फरार हो गई महीं पत्नियों की भाग जाने से परिशान पत्नियों के सामने दो समस्याएं खड़ी हो गई है एक अभी तक निर्मान कारे शुरू ना कराये जाने के चलते जिला नगरिये विकास अभिकरन की ओर से उन्हें नोटिस भेजा जा सकता है दूसरी समस्या विभाग द्वारा रिकावरी किये जाने का खौफ पैदा हो गया है वहीं अब पीड़ित पती समझ नहीं पा रहे कि आखिर क्या करें जुसके बाद सभी पीड़ित पतियों ने जिला प्रशासन से दूसरी किष्ट खाते में ना भेजे जाने की गुहार लगाई है वहीं कैमरे के सामने पीड़ित के परिजन बोलने से बचते दिखे लेकिन कुछ परिजन उने कैमरे के सामने आकर बताये कि पियम आवास का पैसा आते ही उनकी बहु फरार हो गई सुनिये वहीं इस हैरान करने वाले मामले के बार दिएम अनुने जहाने क्या कुछ बताया वो भी सुनिये जो मामला है अब ही समझान में आया हमारे जिसमें 11 महिलाओं के खातों में परिजन मत्री आवास की किष्ट आंतरेथ हुई थी लेकिन उस किष्ट का उन्होंने दुश्प्रोग किया है और उसको आवास बनाने में वो धन्राशी का प्रयोग नहीं कर रहा है तो हमने समझान बीडियो का निर्देशित किया है कि जितनी भी ऐसे लामालती है उनके विद्ध कारवाई की जाए रामपचाथ सर्चों के माधम से और रिकावरी की भी कारवाई याथा शीगर उनके विद्ध करके सरकारी धन जो है उसको वापस ट्रेश्री में हम लोग वापस लें इनको पहली किस्त मिली और ये दोनों महिला लाभारती भी पतियों को छोड़कर प्रेमी के साथ एक महीने पहले फरार हो गई थी वही अब एक और मामला सामने आया है वही जहां पतियों को मीत थी कि पिया मावास योजना के तहत उनका घर का सपना पूरा हो जाएगा लेक आप देखते रहें सीन्यूस भारत